इस वीडियो में जानेंगे Indian Post Office GDS का जो है ऑनलाइन कैसे फॉर्म को फिल करेंगे मोबाइल फ़ोन से। अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस पोस्ट पे जो है जीडीएस ग्रामीण डाक सेवक की जो है वैकेंसी यहाँ पे निकल के आ रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्किल वाइज यहाँ पे आपको वैकेंसी देखने को मिल जाती है कि कितना किस राज्य में कितना सीट है और डिस्ट्रिक्ट वाइज भी आपको सर्किल वाइज यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आप दसवीं पास हैं तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जनरल ओबीसी को जो है सौ रुपये अप्लीकेशन फ़ी जमा करना है और वही अगर कोई एससी एसटी है और फीमेल है उनको कोई भी अप्लीकेशन फ़ी नहीं देनी है। तो चलिए जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है। तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले आ जाना है इस वेबसाइट पे India post G D S online dot G O V dot in. ये जो है गवर्नमेंट की ऑफिशियली वेबसाइट है और मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, यहाँ इसका आप जो है उस पर क्लिक करके आ सकते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सबसे पहले देखिए स्टेज दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप पहला स्टेज रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद से अगर आप जनरल ओबीसी से आएंगे तो एप्लीकेशन फ़ी जमा करेंगे। अगर आप जनरल ओबीसी से नहीं आते हैं, एससी एसटी फीमेल हैं, तो आपको डायरेक्टली तीसरे स्टेज पे आ जाना है। तो ये जो है स्टेजेस हैं, आपको समझना है और एक एक स्टेज को मैं आपको बताऊंगा शुरू से लेकर लास्ट तक। और बहुत सारी दिक्कतों का आपको जो है इस वाले स्टेज में लोगों का दिक्कत आ रही है, आ, मतलब आ, पोस्ट प्रेफरेंस चूज करने में, तो वो भी आपको हम समझाएंगे डिटेल में कि आप जो है तीसरा स्टेज में जब अप्लाई करेंगे, रजिस्ट्रेशन तो आसानी से हो जाएगा, लेकिन जब तीसरे स्टेज में आप अप्लाई करेंगे तो पोस्ट प्रेफरेंस आपको देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको कैसे पोस्ट प्रेफरेंस देना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी जरूर करिएगा। चलिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं सबसे पहले रजिस्ट्रेशन वाले बटन पे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद से सबसे ऊपर देखिए रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ रहा है, आप जो है इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से जो है पोस्ट मतलब खुलेगा इंस्ट्रक्शन, और एक बार इंस्ट्रक्शन को पढ़ेंगे। और यहाँ पे देखिए ये जो है डेस्कटॉप व्यू ही आपको खुलेगा, मोबाइल व्यू नहीं खुल रहा है। यहाँ पे आपको जो है अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर लिखना है और यहाँ पे वैलिडेट मोबाइल पे क्लिक करेंगे तो उस नंबर पे जो है ओटीपी चला जाएगा। ओटीपी को लिख के वेरीफाई कर लेंगे। फिर ईमेल आईडी लिखेंगे यहाँ पे और ईमेल आईडी को वैलिडेट करेंगे, ईमेल आईडी पे ओटीपी जाएगा, वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद से यहाँ पे आपको तीसरे नंबर में जो है अपना नाम लिखना है जो दसवीं क्लास के सर्टिफिकेट पे है, स्पेलिंग उसके अनुसार। फिर फादर्स नेम या मदर्स नेम, दोनों में से किसी का भी आप नाम लिख सकते हैं। यहाँ पाँचवें नंबर में आपको डेट ऑफ बर्थ की चॉइस करनी है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। कैसे चॉइस करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, इस तरह से देखिए कैलेंडर ओपन हो गया। सबसे पहले आप यहाँ पे अपना ईयर को कंफर्म करेंगे कि आप कौन से ईयर का बर्थडे है। फिर आपको यहाँ पे जो है मंथ चूज करना है, फिर आपको डेट चूज करना है। इस तरह से देखिए आपका डेट आ गया। यहाँ से आपको जो है जेंडर की चॉइस करनी है। फिर यहाँ पे आपको जो है अपना कम्युनिटी बताना है कि आप कौन से जो है कम्युनिटी से आते हैं। तो यहाँ जेंडर चूज कर लिया, कम्युनिटी आप चूज कर लेंगे, S C S T O B C कौन से कैटेगरी से हैं। फिर यहाँ पे देखिए आपको समझना एक चीज़ और है कि circle in which tenth class pass आठ नंबर में, सर्कल का नाम बताएं। सर्कल में यहाँ पे आपका राज्य का नाम खुल के आएगा कि आप बताएं कि कौन से राज्य से आपने जो है दसवीं क्लास क्वालिफाई किए हैं। तो आप जो है इसको चूज करेंगे। यहाँ से आप देखिए पूरे राज्य का नाम खुल के आएगा, अपना राज्य चूज करेंगे। फिर यहाँ पे आपको उसके नीचे जो है नौ नंबर में आपको पासिंग ईयर बताना है कि आप जो बताइए कौन से ईयर में आपने दसवीं क्लास क्वालिफाई किया हुआ है। तो सभी ईयर का यहाँ पे जो ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, आप अपने अनुसार चूज करेंगे। फिर यहाँ पे आपको जो है इस कैप्चा को भरेंगे यहाँ पे इस बॉक्स में और यहाँ पे फॉर्म को सबमिट करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो है बहुत ही आसान है फॉर्म फिल करना। पूरा प्रोसेस आप जो है मोबाइल से भी कर सकते हैं, आपको साइबर कैफे जाने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, जो कि बहुत ही ईजी फॉर्म है। तो आप प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिए। चलिए हम यहाँ पे फॉर्म को जो है सबमिट करते हैं। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पे फॉर्म को सबमिट करते हैं, इस प्रकार से आपको जो मैसेज जनरेट होता है कि आपका स्टेज वन जो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट है, please continue filling the details of registration. अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके करना है। ओके जैसे क्लिक करेंगे, आपकी जानकारी यहाँ पे जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त दिया था, यहाँ पे जानकारी जो है खुल के आ जाएगा, आपका सारा डिटेल्स यहाँ पे खुल के आएगा। अब यहाँ पे आपको अपना जो है आधार संख्या लिखना है, जो भी आपका आधार संख्या है आप लिख भी सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है, क्योंकि जैसे देखिए यहाँ पे आप एक नियम समझिए कि फॉर्म का नियम क्या होता है। तो जब भी आपको फॉर्म फिल करना होता है ना, जिसमें आपका स्टार मार्क्स लगा है, देखिए यहाँ पे स्टार मार्क्स एक लगा हुआ है, तो ये चीज़ें आपको भरना मैंडेटरी है। जिस पे स्टार मार्क्स नहीं लगा वो नहीं भरेंगे तो फॉर्म आगे सबमिट हो जाएगा और वो जरूरी भी नहीं होता है, ठीक है। तो ध्यान देंगे। अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है क्या आप विकलांग है। अगर आप विकलांग है तो इसमें से चूज करेंगे, यस करेंगे और अपने विकलांगता के बारे में बताएंगे कि आप किस टाइप के विकलांग है, ए है, बी है, जो भी यहाँ पे कैटेगरी डिवाइड किया गया है। तो इसके लिए आपको जो है नोटिफिकेशन देखना पड़ेगा, कैटेगरी ए में कौन आता है, बी में कौन आता है, सी में या डी ई में कौन आ रहा है, इनके रूल के अनुसार। अगर आप नहीं है तो सिंपल यहाँ पे नो चूज कर लेंगे, हट जाएगा। फिर पूछ रहा है कि language studied in the class tenth, आपने क्लास टेंथ में जो है कौन सा लैंग्वेज जो है पढ़ाई किया हुआ है, यहाँ पे आप चूज करेंगे जो भी आपने लैंग्वेज पढ़ाई किया। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो क्वालिफिकेशन बोला गया इस वैकेंसी में आप दसवीं क्लास क्वालिफाई होनी चाहिए। इसके अलावा वहाँ का लोकल लैंग्वेज आपको जो है आनी चाहिए। जैसे मान लीजिए आप बिहार से आवेदन कर रहे हैं तो आपको हिंदी लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो आपको हिंदी लैंग्वेज आनी चाहिए। वेस्ट बंगाल से है तो आपको बंगाली लैंग्वेज आनी चाहिए। तो इस तरह से आपको जो है, मान लीजिए आप तमिलनाडु से आवेदन कर रहे हैं तो तमिल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, ठीक है ना। महाराष्ट्र का वैकेंसी है तो मराठी आपको आनी चाहिए। तो इस तरह से आपको लोकल लैंग्वेज इस तरह से कंफर्म किया जा रहा है कि आप दसवीं क्लास में बताएं कि कौन से लैंग्वेज आप जो है पढ़ाई किए हुए हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे, यहाँ ओके करेंगे। अब यहाँ पे पूछ रहा है वेदर एम्प्लॉय, क्या आप जो है एम्प्लॉय हैं, अगर हैं तो यस करेंगे और आपको यहाँ पे एनओसी जो है देना होगा, नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। यहाँ पे आपको जो है अब बताना है, आपको फोटोग्राफ अपलोड करनी है। तो फोटोग्राफ देखिए यहाँ पे बोला गया है कि फोटोग्राफ का जो साइज होनी चाहिए वो आपको ध्यान देना है कि लगभग जो पचास के बी, मतलब जो है लगभग पचास के बी होनी चाहिए और दो सौ बाई जो है 230 पिक्सल का आपका जो है ये फोटोग्राफ होगा, तो आप फॉर्म को आसानी से यहाँ पर अपलोड कर पाएंगे। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे फोटो को चूज करना है। यहाँ पे आप चूज फाइल पे क्लिक करेंगे तो आपका फोटो जो है यहाँ पे ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगा और यहाँ पे आपको प्रीव्यू भी दिखा देगा। तो फोटो ऐसा अपलोड करेंगे जो आपका इस साइज को आता हो, प्रीफर हो, और उसके बाद से आपका जो फोटो हाल ही का होना चाहिए, लेटेस्ट होनी चाहिए, मतलब तुरंत का खींचा होना चाहिए, नहीं कि आप पाँच साल तीन साल पुराना अपलोड कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करिएगा। अब यहाँ पे आपको सिग्नेचर अपलोड करनी है, जैसे भी आप सिग्नेचर करते हो ये 140 बाई 60 पिक्सल का होनी चाहिए और इसमें बोला गया लगभग 20 के बी तक आप जो है फोटो अपलोड करें, मतलब जो है 5 के बी से लेकर 20 के बी के बीच आप समझिए फोटो आपका है अपलोड करेंगे। फिर इस कैप्चा को आपको जो है यहाँ पे ये कैप्चा जो दिख रहा है यहाँ पे आपको जो है बॉक्स में भरना है और फिर आपको प्रीव्यू करना है। प्रीव्यू पे क्लिक करके आपको क्या करना है, चेक कर लेना है कि जो भी आपने जानकारी फिल किया है वो सब चीज़ सही है कि नहीं है। प्रीव्यू जैसे ही करेंगे आपको सारी जानकारी खुल जाएगी प्रीव्यू के रूप में, नाम, फोटो, सिग्नेचर, सब चीज़, मैट्रिक पासिंग या जो भी आपने इसके पहले भरा, और एक बार जांच कर लेंगे कि कोई गलती तो आपने नहीं भर दिया। फिर प्रीव्यू क्लोज करेंगे। प्रीव्यू क्लोज करने के बाद से यहाँ पे आपको देखिए टिक करने का ऑप्शन है, आप डिक्लेयर करेंगे। डिक्लेयर करने के बाद से नीचे में आपको फॉर्म जो है सबमिट करने का ऑप्शन है, तो प्रीव्यू जरूर चेक कर लीजिएगा। अगर मिस्टेक होगा तो नहीं सबमिट करिएगा, अगर मिस्टेक नहीं है तो आप फॉर्म को सबमिट करिएगा। जैसे फ्रेंड्स आप फॉर्म को सबमिट करते हैं, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन आईडी शो कर देता है। ये रजिस्ट्रेशन नंबर आप नोट कर लेंगे या स्क्रीनशॉट जरूर लेंगे या आपके मोबाइल ईमेल पे भी इसमें जरूर आ गया होगा, तो मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ इसका। और उसके बाद से क्या करना है, यहाँ पे आपको प्रिंट का भी ऑप्शन है, आप नीचे में आके जो यहाँ पे प्रिंट भी कर सकते हैं, तो आप प्रिंट भी जरूर यहाँ पे सेव कर लीजिएगा। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको बैक आना है। अब रजिस्ट्रेशन नंबर जरूर नोट कर लेंगे, उसके बाद ही आपको बैक आना है, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना। क्योंकि बाय the way अगर मान लीजिए आपने जो है नोट नहीं करा है और आपको मैसेज भी नहीं है, तो ये चीज़ आपको समझना है। फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ पे जो मैंने लिंक आपको प्रोवाइड किया है, नीचे आने के बाद से यहाँ पे आपको देखिए अप्लाई लिंक का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे अप्लाई लिंक पे आप फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर आप जो है इसी वेबसाइट पे आ, आ जाएंगे इंडियन पोस्ट जीडीएस का। तो हमने जो पहला स्टेज कंप्लीट किया, रजिस्ट्रेशन नंबर हमको मिल चुका है। अगर हम जनरल ओबीसी से आएंगे तो ये दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे पे ऑनलाइन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम जो है रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे। देखिए इस तरह से लिख रहा है कि रजिस्ट्रेशन नंबर लिखिए। रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे तो आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा। ओटीपी के फिल करते ही यहाँ पे आपको जो है कम्युनिटी, नाम, सब चीज़ शो कर देगा। एप्लीकेशन फ़ी कितना लग रहा है वो भी शो कर देगा। और यहाँ पे आपको जो है मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है पेमेंट गेटवे खुलेगा। Debit card, net banking, UPI, हर सब वो सुविधाएं आपको मिलेगी जो अभी फिलहाल चल रही है। नेट Banking से दस रुपया पर ट्रांजेक्शन एक्स्ट्रा लगेगा, यूपीआई से एक्स्ट्रा नहीं लगेगा, डेबिट कार्ड से भी एक्स्ट्रा नहीं लगेगा। तो डेबिट कार्ड से आप रुपये से कर सकते हैं, आसानी से आपका जो है पेमेंट यहाँ पे जमा हो जाएगा।
पेमेंट आप जमा जैसे ही कर देंगे उसके बाद से आपको जो है तीसरे स्टेज पे जाना। अगर मान लीजिए आप एस सी एस टी से आते हैं और पे फी वाले ऑप्शन में आ गए और यहाँ पे आप जो है जैसे लिखेंगे ना रजिस्ट्रेशन नंबर तो बोल देगा कि आपका फ़ी जो है एक्सेप्शन है, आप जो है फ़ी माफ़ है। तो ये चीज़ समझ लीजिएगा। मैं बैक आ जाता हूँ। तो तीसरे स्टेज में फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देखिए आना है, तीसरे स्टेज पे आपको अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है, अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद से आपको यहाँ पे जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे, फिर से ओटीपी जाएगा और ओटीपी को वेरीफाई करेंगे यहाँ लिख के। फिर यहाँ पे पूछ रहा है कि सर्कल अप्लाइंग फॉर, आपको ये बताना है कि आप कौन से सर्कल के लिए अप्लाई कर रहे हैं। रजिस्ट्रेशन आप जो है कहीं से भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है बिहार से आप पढ़ाई किए हैं या यूपी से पढ़ाई किए हैं, लेकिन जब आप यहाँ पे चूज करेंगे ना कि कौन से सर्कल से आप आवेदन देना चाहते हैं, वही सर्कल आपका वैल्यू मान्य रहेगा। आप मान लीजिए बिहार के हैं और आप उत्तराखंड से आवेदन देना चाहते हैं उत्तराखंड सर्कल के लिए, तो आप यहीं पे चूज करेंगे उत्तराखंड सर्कल में हम आप आवेदन देना चाहते हैं, या आप यहीं पे चूज करेंगे हम उत्तर प्रदेश में आवेदन देना चाहते हैं, ठीक है ना। तो आपको लैंग्वेज को देखना है, लैंग्वेज को देखते हुए आप यहाँ से जो है चूज करेंगे कि आप कौन से सर्कल के लिए अप्लाई देना चाहते हैं, ठीक है। और उसके बाद से आप यहाँ पे फॉर्म को जो है सबमिट करेंगे तो आप लॉगिन हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे जो है फ़ी पेमेंट जमा करने की कोशिश किया, एप्लीकेशन फ़ी क्या हुआ कि जो है पैसा कट गया, बट यहाँ पे जो है सक्सेसफुली सबमिट नहीं हुआ। और यहाँ पे जब मैं तीसरे स्टेज पे आ रहा हूँ तो यहाँ पे लिख रहा है कि आप जो है बहत्तर घंटे के बाद ट्राई करें। तो फ्रेंड्स आपके साथ भी ऐसा हो सकता है, तो मैंने सोचा आप लोगों को बताना ज़रूरी है। तो जो मैं तीसरे स्टेज पे अप्लाई कर रहा हूँ तो यहाँ पे लिख रहा है कि आप जो है अगर एप्लीकेशन फ़ी जमा कर दिए हैं तो आप जो है बहत्तर घंटे वेट करें, उसके बाद आप जो है स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं कि आपका एप्लीकेशन फ़ी स्टेटस क्या है। यहाँ पे आप देखिए आएंगे तो यहाँ पे आपको देखिए ऑप्शन आ रहा है कि ऑफलाइन फ़ी पेमेंट ऑफिसेज नहीं, सॉरी ये ऑफलाइन नहीं है, यहाँ पे स्टेटस भी चेक करने का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। चलिए कोई नहीं, हम यहाँ पे बहत्तर घंटा वेट करेंगे। अगर यहाँ पे मतलब सब चीज़ सही रहा तो या तो ये फॉर्म सबमिट हो जाएंगे और मैं तीसरे स्टेज के लिए अप्लाई कर पाऊंगा। अगर कुछ भी मिस्टेक रहा होगा तो ये एप्लीकेशन फ़ी जो है रिटर्न हो जाएंगे मेरे अकाउंट में बहत्तर घंटे में, और मैं दोबारा से यहाँ पे क्या करूँगा, एप्लीकेशन फ़ी जमा करके तीसरे स्टेज पे आ जाऊँगा। तो आपके साथ भी ऐसा हो सकता है मे बी, ठीक है ना। तो इसके आगे मैं कंटिन्यू नहीं दिखा पाऊंगा आपको। जो तीसरे स्टेज में क्या करना होगा मैं आपको बता देता हूँ। अप्लाई वाले पे क्लिक करेंगे तो फिर आपको जो है रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना होगा, फिर ओटीपी आएगा, फिर आप लॉगिन करेंगे तो आपको जो है वहाँ पे अपना जो है सर्कल चूज करना है कि कौन से सर्कल के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है। इसके बाद वहाँ पे क्वालिफिकेशन आपको फुलफिल करना है कि आप जो है मैट्रिक में जो है किस विषय में कितना मार्क्स गेन किए हुए हैं, और आपका जो विषय है मतलब जो मैट्रिक है वो 500 वाला है या 700 वाला है या 900 वाला है, इस तरह से आएगा। सीबीएसई है तो सीबीएसई भी चूज करने का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो सभी बोर्ड का नाम वहाँ आएगा, आप अपने अनुसार चूज करेंगे और मार्क्स को फिल करेंगे। मार्क्स अच्छे से फिल करना है, मैट्रिक वाला, ताकि उसी बेस पे आपका परसेंटेज जो है बनता है, मतलब आपका सिलेक्शन होता है परसेंटेज के बेस पे। तो अच्छे से परसेंटेज को दर्शाएंगे और फॉर्म को सबमिट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे जब आप नेक्स्ट बढ़ेंगे तो पोस्ट प्रेफरेंस चूज करने का ऑप्शन आएगा। पोस्ट प्रेफरेंस, पोस्ट प्रेफरेंस में हमेशा ध्यान देंगे कि आप जिस कैटेगरी से हैं उसी कैटेगरी में आपको अप्लाई कीजिएगा तो बेहतर रहेगा। भले आप जो है दूसरे जगह अप्लाई कर रहे हैं, आपका डिस्ट्रिक्ट में सीट नहीं है आपके कैटेगरी में, तो कोई दिक्कत नहीं, आप दूसरे जगह अप्लाई करिए। अब ये कैसे पता चलेगा कि आपके कैटेगरी में कितना सीट है और किस सर्कल में कितना सीट है, तो यहाँ पे देखिए लाइव सर्कल्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। जैसे मान लीजिए आप जो है बिहार में देखना चाह रहे हैं तो बिहार वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो बिहार वाला यहाँ पे जो है खुल रहा है। देखिए यहाँ पे जो है बिहार वाला जो है खुल चुका है कि बिहार के किस किस सर्कल में जो है कितना सीट यहाँ पे है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, मान लीजिए मधुबनी का देखना है आपको, तो आप मधुबनी वाले पे टैप करेंगे तो देखिए मधुबनी के लिए यहाँ पे जो है जनरल में बत्तीस है, ओबीसी में ग्यारह, एससी में पाँच, एसटी में दो, ईडब्ल्यूएस में तीन। अब मधुबनी का डिटेल यहाँ पे खुल जाएगा कि मधुबनी के किस पोस्ट ऑफिस में जो है यहाँ पे आ, कितना सीट है और उसका पिन कोड क्या है। तो आप इस तरह से जो है चेक कर सकते हैं और उसी के विरुद्ध आपको अप्लाई करना है और उसी के अनुसार आपको जो है यहाँ पे पोस्ट प्रेफरेंस करने का भी ऑप्शन आएगा। और यहाँ पे जो है आपको एक से ज़्यादा मतलब प्रेफरेंस दे सकते हैं, लेकिन जो है एक से ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट में आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो यह भी आपको ध्यान देना है कि आप जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट के किस पोस्ट ऑफिस नेम में आप जो है फॉर्म को फिल कर रहे हैं और कौन सा पहला प्रेफरेंस दे रहे हैं, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आपको जरूर देखना है और इस तरह से आप डिटेल में जो है सर्कल वाइज आप चेक कर सकते हैं, पोस्ट ऑफिस वाइज चेक कर सकते हैं कि किस पोस्ट ऑफिस में कितना सीट यहाँ पे रखा गया है। ज़्यादा जानकारी के लिए फ्रेंड्स मैंने जो है एक और डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है डेस्कटॉप मोड में कैसे फॉर्म को फिल करने वाले वीडियो आप देख लीजिएगा। यहाँ पे तीसरा स्टेज आप जरूर चेक कर लीजिएगा। मैंने जो है टाइम लाइन भी दिया हुआ है नीचे में चैप्टर वाइज, तो आप तीसरा वाला ऑप्शन जरूर चेक करिएगा। और मैंने आपको बस ये वीडियो इसलिए बनाया ताकि आपको कॉन्फिडेंस बढ़े कि आप मोबाइल से भी फॉर्म को फिल कर सकते हैं, बहुत ही आसानी है, आसानी से फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में जरूर शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।